चाह का पान धारिणी नमो तारे नमो तारे चिराग्त तारे नमो तारे नमो तारे हैं दाकनी शाकनी भूत पलिता सो सो कोस दूर भगाया चंडी तारा फिरे ब्रह्मांडी तुम तो तीन लोग की जननी जजय मत तारा घर बार छाड़ा लगेना ट्रेन भड़ा श्रिनाज जी गुरुजी को अलखादेश मा भगवती को अलखादेश राची वाले भाहिरब बाबा को अलखादेश बहुत मत पूर्ण विशा है आज का मैंने लिखा है कि इसके बिना सिध्धी प्राप्त नहीं हो गई ये कौन सा मंत्र है ये मंत्र है नील तारा का कौन है नील तारा तारा शब्द सुनते ही बहुत लोगों को लगता है कि बुद्धिष्ट या तिबित्तिन का कॉपी राइट है लेकिन मा तारा भारत में विराजती है दो कहानी है इसको ले करके एक तो की मा का जनम हिमाचल में हुआ था वहां से आ करके वो तारापीट में बैटी दूसरा की वशिष्ट मुनी उनको चाइना से ले करके आये थे और उनको पहले स्थापित किया था बिहार में आज भी बांका जिला के आसपास में मा तारा का मंदिर है कच्चा कही है और उसी में मा विराजती है और मा ने उनसे वचन लिया था कि आप मेरे बारे में किसी को नहीं बताओगे लेकिन मुनिवर ने अपनी अरधांगनी को बता दिया कि मैं तारा को लेके आया हूँ उसके तारा मसानी हो गई और वही मसानी सवरूप हम मा तारा का देखते हैं तारा पीठ में ठीक है तो मा तारा के विबिन रूप है जैसे हम लोग मानते है महामाया के बहुत सारे रूप है और एक ही महामाया का अलग-अलग रूप को अलग-अलग तरीके से पूछते हैं मतलब वही दुर्गा, वही भुमनेश्वरी, वही माकाली, वही लक्ष्मी, वही सरस्वती, वही गाइत्री, वही सावित्री उसी तरीके से तारा का अलग-अलग रूप है देखो मा तारा तोतली है तो तोतला मैं भी हो गया तो मा तारा का अलग-अलग रूप है उसी में एक रूप है मा का नील सरूप नील तारा नील तारा को ही सरस्वती मना गया है ठीक है और मा नील तारा की साधना से ही साधक की बुद्धी जागरित होती है अब ही मैं देख रहा था पिछले दो-तीन वीडियो में लोग ऐसा मुझे लिख के भेज रहे थे कि गुरू जी बहुत बड़ा मंत्र है कैसे याद गरू इतना बड़ा मंत्र कैसे याद होगा अच्छा मैंने जब आपको वो मंत्र दिया तो मुझे तो याद हुआ ना अगर मुझे याद हुआ तो आपको भी याद होगा इसका मतलब कहीं ना कहीं साधने में कोई तुरूटी हो रही है कि हम लोग स्टेप वाइज अभी नहीं जाते हैं हम लोगों के गुरू ने हर तरीके से स्टेप वाइज साधना बताई थी तो उसी में शुरुवात की साधना हमारा तारा का साधना होता है तो तारह में नील जो शुरुवात में जो दो line बोली वो तारह का 10 महाविद्या का line है ठीक है तो हमने 10 महाविद्या शिद्ध कड़ी उसके बाद नील तारह का मंत्र शिद्ध करोगे तो आपकी बुद्धी तेज हो चाती है और आप मंत्रों को grab करने लगते हो देखो आप ही क्या होता है कि आपको किसी ने मंत्र लिखके दे दिया या आपने किसी यूटीब से एक वीडियो में मंत्र देखा उसके मंत्र को पढ़ते रहते हैं देखके और फिर आप जाप करते हैं जब आप ऐसा करते हैं तो आपने जहां वो मंत्र लिखा वो कागच आपका सिद्ध हो जाता है और कुछ सिद्ध नहीं होता है आप सिद्ध होता है ना इश्ठ सिद्ध होता है ना माला सिद्ध होता है ना कर आपका सिद्ध होता है इसलिए कभी भी किसी मंत्र को सिध करने से पहले मंत्र को याद कर लेना चाहिए और वो जो साधना है वो नीलतारा का साधना जिससे आप मंत्र को याद कर सकते हैं ये जो नीलतारा का मंत्र है ये विद्यार्थियों के लिए बहुत महत्व पूर्ण है जो विद्यार्थी है वो अगर 108 बार नीलतारा का मंत्र जपेंगे तो नीलतारा बिलकुल ही खुश होगी और उनका जो बुद्धी है वो तेज बनेगा और उसको हमेशा याद रहेगा जो भी चीज वो याद करेगा ठीक है नीलतारा का मंत्र बहुत ही सिंपल है इसको आप लोग लिखने में तीन बार बता रहा हूँ आम ओम रिम नीलताराये क्लिम हुमफट नौ दिन तक इसको रात में आप 11-11 माला करेंगे पहले याद कर लीजेगा आईसे तो मंत्र बहुत असान है रुद्राक्ष पर या करमाला पर इसको 11-11 माला कीजेगा दसवे दिन इसका आहुती दीजेगा दिन देखके शुरू कीजेगा शनिवार बहुत अच्छा दिन होता है मा के लिए तो शनिवार से शुरू कीजेए या फिर अभी जो 9-11 में आप इसको सिद्ध करके दसवे दिन आप पूर ना होती देदीजेगा उसके बाद आपको मंत्र बिल्कुल तोते की तरह याद होगा बिल्कुल ही साफ आप हमेशा धन्यवाद दोगे कि रूद्रनाजी ने एक काम का चीज दिया था तो नील तारा का के सिद्धी आप करिए और मेरा जो किताब है फिर से मैं उसका प्रचाल कर दे रहा हूँ कि A Handbook for Paranormal Investigator यह Amazon और Flipkart और Snapdeal और जिस जिस पर भी आप चाहोगे पूरे विश्व में हर जगा आपको मिल जाएगा जो मुझसे बात करना चाहते है जिनकी कोई समस्या है या फिर कुछ साधना के विश्या में मुझसे जानना चाहते हैं वह Google Play पे जाकर के Call Me for App डाउनलोड की करेंगे उसमें रूद्रनात सर्च करेंगे मेरा प्रोफाइल आएगा आप उससे मुझसे मुझसे डारेक्ट कॉल कर सकते हैं मैं फोन नंबर नहीं देता हूं ठीक है क्योंकि क्या होता है देखो मैं आज बता भी दे रहा हूँ मैं फोन नंबर क्यों नहीं देता हूं क्यूंकि लोगों को लगता है कि काम फ्री में होना चाहिए तो जिस सादक ने अपना समय लगा के वो साधना प्राप्त किया है उसका समय और पैसा दों गया है तो वो तो आपको ध्यान में रखना चाहिए आप क्यों सोसते हो कि सादक तो सब कुछ फ्री में मिल जाता हो और वो अपना समय भी आपके लिए फ्री में ते जब कि दुनिया के हर चीज के लिए आप पाईसे रहते हो याद रखना फ्री में सब जाल बिचता है और दूसरी बात यह है कि 9431188585 यह मेरा वाटसप नमबर है अगर मुझसे बात नहीं हो पाई तो इसका मेसेज कोड़िए और मैं आप से बात कर दूँगा डिरेक्ट कॉल ना करें आप सभी को आज के लिए अलाख आदेश मा नील तारा आप लोगों के तुन्दी तो बहुत ही तुन्दी तो बहुत ही तु धाज गे तुन्दी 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 है चैजब के ल Division 2000 तच्स घुन्दी तो भुत कि तूँड़ को आगे मेनरो लिए गए झाफ़िगेस लिए तो गार आचे तूज़गों के षाज़गेस